आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
सवाल है, एक तत्व की BCC संरचना तथा बारह दशमलव जीरो आठ गुणा दस की घात तेईस एकक कोष्ठिकाएं रखता है, तो इस एकक कोष्ठिकाओं में परमाणु की संख्या ज्ञात करो। चार विकल्प दिए हुए हैं। देखो हमारे पास एकक कोष्ठिका कितनी है, बारह दशमलव जीरो आठ गुणा दस की घात तेईस हमारे पास एकक कोष्ठिकाएं हैं, और यहाँ पर जो एक एकक कोष्ठिका है वह जो आपका है वो क्या है, आपकी BCC संरचना रखती है। एकक जो आपकी कोष्ठिका है वह कौन सी संरचना रखती है, BCC संरचना रखती है। और हमको पता है BCC संरचना का मतलब क्या होता है। BCC संरचना का मतलब होता है जहां परमाणु आठ कोणों के साथ साथ एकक कोष्ठिका के केंद्र पर उपस्थित होते हैं। अगर एकक कोष्ठिका के केंद्र पर उपस्थित होंगे तो BCC में हम देखते हैं BCC एकक कोष्ठिका में अगर हमारे पास एक BCC एकक कोष्ठिका है, BCC एकक कोष्ठिका में परमाणु की संख्या क्या होगी। हम बात कर रहे हैं एक BCC एकक कोष्ठिका में परमाणु की संख्या। देखो आपको पता है यहाँ परमाणु कहाँ उपस्थित हैं, कोनों पर उपस्थित हैं। कोने कितने होते हैं, आठ होते हैं। और एक परमाणुओं का कोने पर कितना भाग होता है, एक बाई आठ भाग होता है। प्लस, और हम बात करेंगे केंद्र पर जो आपका परमाणु होगा वह पूरी तरह से एक कोष्ठिका में होगा, जिसकी वजह से उसका एक भाग पूरा उसमें होगा। तो परमाणुओं की संख्या कितनी आ जाएगी हमारे पास, दो परमाणुओं की संख्या आ जाएगी। परमाणु की संख्या कितनी आ जाएगी हमारे पास, दो आ जाएगी। तो देखो अब हमारे पास कुल कितनी एकक कोष्ठिका है, अगर हमारे पास एक BCC एकक कोष्ठिका है तो परमाणुओं की संख्या होगी दो, और हमारे पास इसमें दिया हुआ है बारह दशमलव जीरो आठ गुणा दस की घात सॉरी तेईस एकक कोष्ठिका में परमाणु की संख्या कितनी हो जाएगी, दो गुणा बारह दशमलव जीरो आठ गुणा दस की घात तेईस। इतनी आपके क्या हो जाएंगे, आपके परमाणु हो जाएंगे। कितने में, इतने आपके BCC एकक कोष्ठिकाओं में। बात आपको समझ में आ रही होगी। तो हमारे पास बारह दशमलव जीरो आठ गुणा दस की घात तेईस एक BCC के कोष्ठिका है, तो कितने परमाणु होंगे, दो गुणा बारह दशमलव जीरो आठ गुणा दस की घात तेईस, तो ये हो जाएगा चौबीस दशमलव एक छः गुणा दस की घात तेईस परमाणु हमारे पास यहाँ पर उपस्थित हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम विकल्प देखें, ये जो हमारा दूसरा वाला विकल्प है चौबीस दशमलव एक छः गुणा दस की घात तेईस, यही हमारा सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।